नमस्ते मेरा नाम डॉक्टर अमोल दीपक केड़कर है मैं एक साइकाइटरिस्टू सेक्सेलोजिस्टू दीदिशन स्पेशलिस्टू और अकोला महराष्ट्र इंडिया में असाइकाइटरिस प्रैक्टिस करता हूं आज जब आपके समने टॉपिक लेका आने आ रहा हूं वो है सेक्शियल पोसिडी मतलब सेक्शियल अप्सेसिव कंपल्सिव डिसॉडर आज कल जब मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं तो मैं ऐसे बहुत सारे पेशन्ट डिखता हूं जिनको यह बिबारी है और इसलिए मुझे जिनको लगता है कि मेरी नजर कंटिनूसली फिमेल्स के ब्रेस्ट पर जा रही है लेडिस को लगता है कि मेरी नजर जेंट्स के पेनिस पर जा रही है बहुत सारे ऐसे लोग खाली ऐसे विचार आते हैं उनकी दिमाग में कि सेक्स करने की विचार आते रहते हैं बहुत सार लेवल के ओसेडी तहो होता है जब पीशन को लगता है कि मैं मेरे बेहन के साध्टर्क के साथ खिलवाड गुरू ऐसे वीचार आते रहते हैं तो जब ऐसे वीचार पेशन्स को आते हैं तो पेशन्ट का जो मनोबल है जो कंफेड़न्स है जो धेर है वो परी तरड़ टूट जाता है उनको लगता है कि मैं बहुत बड़ा पापी हूं मैं गिल्टी हूं क्योंकि पेशन्ट खुद को दोशी मानता है उसको यह ध्यान में नहीं आता कि मैं यह मुझे विचार क्यों आ रहे हैं और अनफॉर्शनेटली यह सेक्शल विचार होने के कारण वो किसी के सब शेयर भी नहीं कर पाता क्योंकि उसको इतना गिल्टी लगता है और इतना गंदा फि खाया लाना, अपने रिष्टदारों के परती गंदे खाया लाना, अपने पैरेंट्स के परती गंदे खाया लाना, देवी देवताओं के परती गंदे खाया लाना, यह जो इंटरनल बॉड़ी पार्ट्स है जो हम छुपा के रखते हैं जैसे ब्रेस्ट्स, फिमेल बॉड प्रकार की बिमारी है यह बहुत सारे लोगों को मालूम ही नहीं और अगर ऐसे बिचार आते हैं दिमाग में तो इससे डरने की या खुद-कुशी करने की या टेंशन लेने की या कोई भी बात नहीं है यह बिमारी का हम सेक्शल ओसीडी बोलते हैं यह बिमारी का इंपक्ट इतना ज्यादा है कि लोग अंदर यंदर गुपते रहते हैं इनको डिप्रेशन होने लगता है इनको एंग्जाइटी होने लगती है इनका जो परफॉर्मस है एकडमिक, फैमिली, फैनाइंशल यह परफॉर्मस पूरा डामेज हो जाता है और आदमी पूरी तरह से तूट चुका होता है हाली में एक बिजनेस्में यंग ज्वेलर मेरे पास आया था और वो बोल रहा था कि मुझे कंटीनियोसली मेरे मा के प्रती और मेरे अंटी के प्रती सेक्स की विचा सामने आते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं उनके साथ सेक्स कर रहा हूँ ऐसा मेरा पिक्चर मेरे दिमाक में क्रियेट होने लगता है और उसके कारण वो जो ज्वेलर है वो इतना डिप्रेशन में चले गया वो बोलता है कि मिछले दो-तीन महनों से मैं मेरे मा से और मेर और इंपोर्टन यह है कि यह बीमारी किसी को भी हो सकती है मुझे आपको किसी को भी बीमारी हो सकती है इसमें सबसे इंपोर्टन चीज है कि यह बीमारी एकसेट करना कि मुझे यह बीमारी है और रदर दन रूनिंग अवे फ़म इट रदर ये बिमारी से भागना हमें treatment लिने की सप्त आवशकता है क्या इसकी treatment अवेलेबल है? हाँ, इसकी treatment definitely available है psychiatrist, इसकी treatment वकू भी निभा सकते है वकू भी कर सकते है इसकी mainly 3 प्रकार की treatment है 1- medicines जो अलग-लग अलग प्रकार की anti-OCD दवाईया हमारे पास अवलेबल है वो दवाईया लेकर पेशन के जो दिमाग में जो विचार आते है पिक्चर आते है गंदे-गंदे खयाल आते है ये पुरी तरह कम हो सकते है नमबर वन नमबर टू कॉंसिलिंग अलग अलग प्रकार की काउंसिलिंग हमारे पास अवलेबल है Cognitive Behavioral Therapy जिसको हम बोलते है Hypnosis संभोहन जिसको हम बोलते है ये दोनों धरपी से जो दिमाग में वार बार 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 जो गंदे खयाल आ रहे है वो पुरी तरह निकाले जा सकते है और psychiatrist इसको पूरी तरह निकाल सकते हैं और जो थर्ड प्रकार की treatment है वो है admit होना और उसके ओपर electroconversive therapy मतलब ECT होना ऐसे अलग-अलग-अलग प्रकार की sexual OCD की जो बीमारी है इस पे treatment available है important यह है कि आपने आपने डक्टर के पाँ जाना चाहिए आपकी जो पूरी बात है वो एक्सप्रेस करने चाहिए इतना ही नहीं तो आपने आपकी relatives के सामने वी यह बीमारी एक्सप्रेस करने चाहिए आपने यह video तो YouTube पे आता है जो मेरा video है वो दिखाना चाहिए और खुद को एक्सप्रेस करना चाहिए जब हम treatment डेते है पेशन्ट को तो 70-80% चाहिए कि यह बीमारी आपकी 6-9 मेहने में चल जाएगी तो ऐसे यह बीमारी है यह बीमारी संबंदित में और भी कुछ information आपको अगली वीडियो बताऊँगा यह अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो यह वीडियो को जरूर लाइक करिए यह वीडियो को शेर करिए और मैरी चानल को सब्सक्राइब करिए थैंक्यू यह बीमारी संद आता है तो यह वीडियो को जरूर लाइक करिए